हेलो व्यूअर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए हेल्दी चिकन टंगड़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। इसके लिए हम पहले चिकन टंगड़ी को अच्छी तरह से धो के छन्नी में डाल के उसका उसको एकदम ड्राई कर लेंगे। अब उसमें दोनों तरफ कट्स लगाएंगे। कट्स लगाने के बाद हम इसको मैरिनेट करेंगे। दोनों तरफ कट्स लगाने के बाद हम इसमें एक चम्मच नमक, और आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालिए, और एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे और एक नींबू का रस डालेंगे। नींबू का रस डालने के बाद नमक, मिर्ची और नींबू के रस को हम अच्छी तरह से चिकन में हाथ से मसल के उसकी मसाज करेंगे ताकि उसके अंदर सारे जूसेस चले जाएं। अच्छी तरह से मसाज करने के बाद हम इसको ढक के एक घंटे के लिए रख देंगे। आप अगर जल्दी बनाना है तो बाहर भी रख सकते हैं, और अगर एक से दो घंटा आपको रखना है तो आप इसको फ्रिज में रखिए। एक घंटा इसको ढक के रखने के बाद हम अब एक दूसरी पेस्ट बनाएंगे। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like, share और subscribe करिए। हम तीन हरी मिर्ची लेंगे, आठ से दस लहसुन की कलियां लेंगे, एक कप हरा धनिया लेंगे, हरे धनिए की थोड़ी डंडियां भी हम लेंगे साथ में, सिर्फ पत्ते नहीं लेंगे। डंडियों में बहुत अच्छा फ्लेवर होता है। अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल के बिल्कुल दो चम्मच पानी डाल के इसकी पेस्ट बना लेंगे। इसकी बारीक पेस्ट बनाने के बाद हम पहले जो चिकन मैरिनेट किया था उसी के अंदर इसको डाल देंगे और वापस से एक घंटे के लिए ढक के फ्रिज में रख देंगे। उलट पलट कर अच्छी तरह से इस मैरिनेशन को चिकन में मिला देना है। अगर आप चाहें तो एक दिन पहले भी इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं। जितने टाइम मैरिनेशन लगी रहेगी आपका चिकन उतना टेंडर हो जाएगा। इस पूरी रेसिपी में हमने सिर्फ दो चम्मच मक्खन का इस्तेमाल किया है और मैंने भारी लोहे की कढ़ाई ली है, इसका तला भारी है और हम इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालेंगे। जो चिकन अपने जूसेस छोड़ेगा उसी में ये पकेगा। पाँच मिनट बाद इसको एक बार पलट देंगे। आप चाहें तो इसको ओवन में भी बना सकते हैं। वन एटी डिग्री पर आप इसको बीस से पच्चीस मिनट में ये चिक, चिकन टंगड़ी बन जाएगी।
बाकी चिकन के साइज़ और ओवन के टेम्परेचर टेम्परेचर हर ओवन का अलग रहता है तो बीच में आपको एक दो बार चेक करना पड़ेगा। एक बार पलटने के बाद हम वापस से पाँच मिनट के लिए चिकन को ढक देंगे। उसके बाद खोलकर हम इसको हाई फ्लेम पर थोड़ा भून लेंगे और इसमें एक अच्छा कलर आ जाएगा। अब हम इसको एक प्याज को लच्छा प्याज कर लेंगे, उसको एकदम बारीक बारीक पतला पतला। उसमें हम पुदीने धनिए की चटनी मिक्स करेंगे। प्लेटर में पहले प्याज को डालेंगे, धनिया पुदीना मिक्स प्याज को। उसके ऊपर हम चिकन टंगड़ी को रखेंगे। साथ में हम टमाटर का छिलका उतार के पतले पतले उसकी वेजेस काट लेंगे। इसके साथ में वो रखेंगे। इसके साथ आपको किसी चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने इसके अंदर नींबू डाला है और एक नींबू से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है और हमने जो प्याज नीचे डाले हैं उसमें भी थोड़ी चटनी डाली है। ये एक कंप्लीट protein डाइट है। इसके साथ कार्ब्स लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी तरह से इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये कम फैट में एक हेल्दी डिश बनकर तैयार है।